नमस्कार दोस्तों, आपका Stick Around में स्वागत है। आज मुंबई की कप्तानी का आगाज करेंगे हार्दिक पांड्या। पहली बार कमाल संभालते हुए दिखेंगे शुभमन गिल। मुंबई को पांच खिताब दिलाने वाले रोहित शर्मा इस सत्र में महज एक बल्लेबाज के रूप में खेलेंगे और विश्व कप से पहले अपनी सर्वश्रेष्ठ परफॉर्मेंस हासिल करना चाहेंगे। मुंबई के एक अन्य खिलाड़ी ईशान किशन के प्रदर्शन पर भी सभी की नजर रहेगी। हार्दिक पांड्या रविवार को जब अपनी पूरी टीम गुजरात टाइटंस के खिलाफ इंडियन प्रीमियर लीग में पहली बार मुंबई इंडियंस की कप्तानी करेंगे तो उनका लक्ष्य अपने पूर्व कप्तान रोहित शर्मा की विरासत को आगे बढ़ाना होगा। ऑलराउंडर हार्दिक पांड्या की अगुवाई में गुजरात टाइटंस ने अपने डेब्यू सीजन में खिताब जीता था, जबकि पिछली बार वह उपविजेता रहा था। हालांकि इस सत्र में वापस मुंबई से जुड़ गए, जहां उन्हें रोहित के स्थान पर कप्तान नियुक्त किया गया। हार्दिक इसके साथ ही वनडे विश्व कप में चोटिल होने के बाद किसी टूर्नामेंट में नहीं खेले। अमेरिका और वेस्टइंडीज में जून में होने वाले टी ट्वेंटी विश्व कप को ध्यान में रखते हुए हार्दिक के बल्लेबाजी और गेंदबाजी दोनों विभाग में प्रदर्शन पर सभी की नजर रहेगी। गुजरात टाइटन्स ने हार्दिक की जगह पर शुभमन गिल को अपना नया कप्तान नियुक्त किया है, जिन्हें कप्तानी का बहुत ही कम अनुभव है। मुंबई की टीम फिटनेस से जुड़े मुद्दों से जूझ रही है। उनके स्टार बल्लेबाज सूर्य कुमार यादव को अभी तक खेलने की मंजूरी नहीं मिली है। बाएं हाथ के तेज गेंदबाज जैसन और दिलशान को भी पहले ही आईपीएल से बाहर है, जबकि नए खिलाड़ी गेराल्ड भी मांसपेशियों में खिंचाव से उबर रहे हैं और वो भी शुरू के मैच कुछ मैच नहीं खेल सकेंगे। सभी एनालिटिक्स और रिसर्च को देखते हुए आज का प्रेडिक्शन है कि आज का match गुजरात टाइटन्स जीतेगा। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक करना मत भूलिए। धन्यवाद।